हे भगमान मुझे धन दे दौलत दे माला माल कर दे करोरा का लौटरी निकल वा दे पापा क्या हुआ पापा आज में एक ऐसा काम करके आयों जिसे सुनकर आप मुझे पर गर्प करेंगे अच्छा ऐसा क्या कर दिया तुने आज स्कूल से आते बग मुझे सड़क पे एक करोर रुपिया पड़ा हुआ मिला और मैंने उठा लिया ए भगमान तेरा लाक लाक शुकार है आखिर तुने मेरी मन की बात पूरी कर दी ए भगमान तेरे को आज में 11 नारियल और एक लड़्डू चड़ाऊंगा और आज में पूरा दिन अन्न का एक दाना भी नहीं खाऊंग हां बोला हां तो ला पापा वो पैसे मैंने फेख दिया फेख दिया अरे काहे फेख दिया अरे पापा आपी ने बोला था ने कि अगर तुमें कभी एक रुपिया मिला तो नहीं लेना वरना पॉकेट से दो रुपिया चला जाएगा हां बोला था तो अरे पापा तो सोचि क्या तो पहले बोलना चाहिए तुना खामका में फिक के आ गया क्या पपा कब अकल आईए आपको साले बेप को भी तू करता है और मुझे बेप को बोल रहा है एरे हटो यार हर बक्त मारते रहते हो साले तुने जो गलती की है ना पैर से छाती पे लात मरना चाहिए तुरे को बस पापा बस आज आपने हमारे रिष्टे की सारी हदे पार कर दिया आज आपने जो थपड़ बारा है ना वो हमको यहा नहीं यहां लगा बाबुजी यहां और आप क्या सुचते भगबन सिर्फ आपको ही पैर दिया है नहीं बाबुजी नहीं मेरे पास भी पैर है और वो भी दो दो बेटा तु अपने बाप को लात मरेगा यह दिन देखने के लिए तुझे मैं इतना बड़ा किया अरे अरे पापा आप गलत सोच रहे हैं मैं आपको लात मारने के लिए नहीं बागने के लिए पैरिस्ते मल करूँगा अरे बेटा तुने क्या किया क्या क्या तुने एक करोर रुपया गबा दिया बेटा तुने बस पापा बस आपका ये दुख मुझसे देखा नहीं जा रहा है मैं आपको वो एक करोर रुपया तो लोटा नहीं सकता लेकिन आपको एक ऐसा आइडिया दे सकता हूँ जिससे कि आप काफी हद तक पैसो की बचत कर पाएंगे अच्छा भोल बेटा जलदी बोल पापा आप मुझे एक बाइक दिलबा दीजिए तेरे को बाइक दिने से मेरी पैसे की बचत कैसे होगा बे अरे पापा अगर बाइक होगा तो जूते कम गिसेंगे और जूते खरणने का पैसा बच जाएगा आपका अरे बेटा मेरे पास इससे भी एक बड़ी आइडिया है जिससे तेरे उपर मेरा जो पैसा बरबाद हो रहा है न वो पूरी तरह बच जाएगा कैसे पापा? देख बेटा पहले एक चक्कू को हाथ में लेंगे फिर हाथ को ऐसे थोड़ा पीछे लेंगे फिर आसे तरह गूर्दे में चक्कू को घौप देंगे फिर तू थोड़ा मर जाएगा फिर कोई खर्चा ही नहीं होगा अले ले मेरा बेटा आजा बेटा आजा ये आगे नहीं बरना नहीं बेटा आजा आजा बेटा ये आगे नहीं बरना अरे बेटा आज़ा पापा के पास आज़ा पापा पीछे देखो मम्मी मुझे बेबकूप बना के भाग गया बेटा वैसे ये चकको तुझे नहीं तरी मम्मी को घोखना चाहिए शॉपिंग कर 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 के मुझे बरबाद कर दिया जी करता ये ही चकको साली की गुर्दे में गुर्दे में